मुकेश जन्वा आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर हमने एक सीरीज स्टार्ट की थी टॉक विड एक्सपर्ट्स और उसमें अलग-लग शेत्र के लोगों के साथ हम बातचीत करते हैं जिसका गाइडेंस हमारे स्टूडेंस को और हमारे इस यूटूब फैमली के म मिलता है हमने एक गेस्ट को पहले भी बुलाया था जो उदैपूर में एक एक्सपर्ट के नाम पर जाने जाते मैट्स और इसन रिजनिंग के वीजन कोचिंग सेंटर के डिरेक्टर श्री अर्वीन जी को सिक आप कई सालों से competition exams के अंदर आप सेमाई दे रहे हैं तो मैंने सोचा कि पहले SAC के उपर बनाया था इस बार IBPS क्योंकि IBPS डिमांड पर है बैंकिंग से रिलेटेड जो भी exams होते हैं प्लस हलाकि ये जो session है आपको हर एक competition exam में मदद करेगा specifically हम लोगों ने choose किया है IBPS आपका अपना खुद का चैनल है उस पर भी कई सारे सब्सक्राइबर है आपका अपना app है test series वगरा करवाते हैं उसके links में नीचे description box में दूँगा अभी हम शुरू करते हैं sir अर्वीन sir सबसे पहले तुम्हें आपका हमारे स्कारिकर में स्वागत करता हूं और मैंने शिर्शक रखा कुछ मेरे students ने पूछा भी था IBPS के बारे में आप बताएं IBPS की full form से start करते वे थोड़ा सा आप समझाएं और इसके लिए qualification requirement क्या होती वो भी समझाएं सभी को नमस्कार और sir आपका बहुत बहुत आभार आपने मुझे यहां पर आमंतरित किया और सभी students को आज IBPS के बारे में बताना चाहेंगे कि IBPS की full form होती है Institute of Banking Personal and Selection ठीक है Institute of Banking Personal Selection अब जैसा की sir ने बताया है कि इसकी सुरुवात कहां से करें या किस कि सब्जेक्ट की हम तयारी करें तो देखें तयारी करने के लिए सबसे पहला तो यह है इसकी qualification आपकी graduation complete होनी चाहिए अगर आप final year में हो अभी तो आप इसका exam नहीं दे सकते ह आपकी graduation complete हो जानी चाहिए और हर साल इसके exams निकलते हैं IBPS Gramid Bank के नाम से भी vacancies निकलती है IBPS PO के नाम से भी vacancies निकलती है IBPS clerk के नाम से भी vacancies निकलती है अब Gramid Bank जो आपके राजिस्थान छेत्रे Gramid Bank जैसे है मेवाड आंचली Gramid Bank है ऐसी और राज्यय यूपी में उत्तर प् Gramid Bank होते हैं तो उनकी vacancy निकलती है उसके बाद IBPS PO तो जो आपके nationalized bank है उनके अंदर आपकी PO की vacancies निकलती है जैसे आपका पंजाब national bank है बैंकों बडोदा है इन बैंकों के अंदर आपकी PO की vacancies निकलती है और इनी के अंदर आपकी clerk की vacancies निकलती है जैसा कि अभी देखा अच्छा एक कोशन और मैं स्टूडेंट के बिहाफ पर पूश रहा हूं कि सर खास करके जो नए उनके बारे में पहले कोशन लेते हैं जो अभी बविश्य देख रहे हैं अपना बैंकिंग फिल्ड में उसके बाद में जो लोग तैयारी कर रहे हैं या साल-दो साल से इस फिल के बारे में भी देखिए अगर बात की जाएं बैंकिंग का कोई भी एक्जाम हो चाहे वो ग्रामिड बैंक हो चाहे आपका नेशनलाइट बैंक हो चाहे आपका SBI हो और जो पेटन इन एक्जाम का होता है वही कहीं न कहीं हमारी इंसोरेंस कंपनी जो हैं LIC, NIC, UIIC, LIC बोल का भी होता है अब जैसा कि सबने बोला कि कहां से सुरुवात करें तो अगर मैं कहूं कि कोमन पेपर कौन सा होता है के अंदर कोमन पेपर अगर देखे तो ग्रामीड बैंक के अंदर आपका जो पहला पेपर होता है उसमें मैच्ज और रिजनिंग के कुश्चन साते हैं 45 मि पियो के पेपर में भी आपके तीन सब्जेक्ट आते हैं पहले पेपर में मैच्स रिजनिंग और इंगलिस आई बीपेस क्लर्क में भी आपके तीन सब्जेक्ट आते हैं मैच्स रिजनिंग और इंगलिस अगर बात की जाए कि सुरुवात कहां से करें तो आप सुरुवात Maths और Reasoning को लेकर कर सकते हैं आप Maths और Reasoning आप perfect कर लीजे दो महिने चार महिने में आप Maths Reasoning perfect कर लीजे उसके बाद आप English की तयारी कर सकते हैं क्योंकि इसमें क्या है Maths Reasoning जैसे माल लीजे आपका Gramid Bank कभी भी अगर हर साल vacancy निकलती है तो सबसे पहले Gramid Bank की वेकिंसी निकलती है और Gramid Bank को स्टुनेट्स टार्गेट बनाते हैं तो Maths और Reasoning की इतनी तयारी कर देते हैं कि Gramid Bank हमारा किलियर हो जाए क्योंकि Gramid Bank के बहाने आपका क्या है कि Maths और Reasoning कंप्लीट हो चुकी होती है उसके बाद IBPS Pure और IBPS क्लर की वेकिंसी निकलती है तो Maths Reasoning की तयारी तो आपकी Gramid Bank तक हो चुकी है बाद में आपको केवल एंड केवल English की तयारी करनी पढ़ती है तैंक्यू सर आप Maths और Reasoning Expert है और यदि आप Lectures देखना चाहरें तो मैं description box में आपके YouTube की link दे रहा हूँ आपने कई सरे विलकुल सहच तरीके से आपने वीडियो बना रखा है Well, Maths and Reasoning का guidance दे रहे लेकिन English में अपने साथ add करना चाहरा हूँ कि आजकल मैंने grammar की series इस्टार्ट करी है उसमें concepts और exam माने वाले questions के बारे में brief में, sorry not brief, detail में समझा रखा है आप उसको देख सकते हैं अच्छा सर, बच्चे पढ़ रहे हैं कुछ लोग बस पढ़ते रहते, पढ़ते रहते उनको पता ही नहीं चलता है चुल में और exam में जाते हुए उनको पता चलता है मुझे सब कुछ आता है लेकिन answer नहीं दे पाते है तो test series का बहुत बोलबाला है IBPS और competition exam में थोड़ा सा test series के बारे में आप बताएं उनको उसकी importance क्या है उसे क्या benefits से और students को कैसे देनी चाहिए बिल्कुल, बिल्कुल, सर देखे test series पे आने से पहले आपका maths, reasoning और English तीनों subject आपके पूरे हो जानी चाहिए अब कई बार students क्या करते हैं जैसे मैंने आभी बोला कि graduation आपकी complete होनी चाहिए तो आप लोग सोचते हैं कि हम graduation पहले कर लेते हैं उसके बाद हम तयारी करेंगे लेकिन ऐसा नहीं करना है क्योंकि अगर आप ऐसा करते हो तो फिर आप पहले attempt में 99% ऐसा होगा कि 99% आप पहले attempt में exam खिलियर कर सकते हैं पहले attempt में वही exam के लिए कर सकते हैं जिनोंने पहले से 1-2 साल से तयारी कर रखिये तो मेरी राई यए है कि अगर आपने 12th pass करके कहीं पे graduation में admission लिया है चाहे BA, BSC, Bcom, Btech, Bpharma किसी भी stream से आप graduation कर रहे हैं तो आप first year से ही एक एक दो दो घंटा पढ़ना चालू कर दीजिए उसके लिए आप maths, reasoning और English और English में आपको देखो English regular आपको पढ़नी जरूरी है क्योंकि English में क्या है कि आपके जो paragraph आते है या vocab part आता है या idioms या one word substitution आते है वो जो current में events चल रहे हैं उनसे related आते हैं हम सोचे कि पुराने 10 साल के paper ले ले हैं उनवे से bank के अंदर आ जाएगा ऐसा नहीं होता है bank के अंदर जो आता है वो हमेशा Times of India के newspaper से या Hindustan Times के इन दोनों के newspaper से ही vocab भी आती है और इन दोनों के newspaper से ही पूरा paragraph भी आता है तो ये आपको daily routine बनाना पड़ेगा आपको कि 12 के बाद से आप घर पे भी जो local newspaper हैं आप उनको पढ़ना चाहें तो पढ़ें मैं ये नी कह रहा हूँ क्यों उनको बाइकाउट करें लेकिन अगर आपको exam किलियर करना है तो आप Times of India या Hindustan Times डेली बढ़ें और इससे आपकी English मजबूत हो जाएगी और Maths Reasoning में अगर आप आप बुक्स में देखेंगे तो बुक्स में काफी लंडी तरीके मिलते हैं आप जैसा कि सन्ने बताया हमारे चैनल से भी देख सकते हैं उसमें हमने बहुत अच्छे से सोटकर ट्रीक से कुश्चिन्स करा रखे हैं और उस तरीके से अगर आप करोगे तो आप कर लोगे पहले तो आपको यह कंप्लीट करना पड़ेगा उसके बाद आप सकते हैं और सब कुछ पढ़ लिया लेकिन हम जैसा सन्ने बताया कि काफी स्टुडेंट निरास हो जाते हैं कि हमारा तो सेलेक्शन हुआ नहीं हमारे च्छे महीने साल बर दो साल हो गए हमारे सेलेक्शन नहीं हुआ कारण उसका है केवल एंड केवल होता है कि आपने टेस्ट स्रीज की प्रक्टिस नहीं की है आपने पढ़तों सब कुछ लिया है लेकिन आप अगर 10-15 टेस्ट पिपर देकर की पिपर देने जाओगे तो गारंटेड आपका सेलेक्शन हो जाएगा आप 10-15 पिपर दीजिए उसके बाद आप कहिए कि सर हमने टेस्ट रीज दी और हमारा सेलेक्शन नहीं हुआ गारंटीड 101 परसेंट आपका सेलेक्शन होगा थैंक्यू सर देखे बहुत संक्षित में आपको कितनी सारी इंफ्रमेशन अर्वीन सर ने दी है यही वो एक राइट डिरेक्शन होता है इसलिए हम लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल पर यह टॉक विद एक्सपोर्ट बना रखा है कि कुछ ऐसी टॉक आपके लिए प्रिस्तूत की जाए जिससे आपको गाइडेंस मिले इस चैनल में से इस वीडियो को इस साक्षातकार को कोई भी सुन रहा हो चाहिए वो स्टूडेंट हो पैरेंट हो या कोई भी आप रेकमेंड ज़रूर करें अपने फ्रेंड को कि देखिए आप सिस्टम समझीए अचल में आप आँक बंद करके तयारी न करें आप एक प्र मेरा कोशन है सर जोइनिंग से लेकर और आपकी तरब से और कोई टिपस अपने स्टूडेंस को कन्कूजन में देना चाहें जोइनिंग के बारे में भी थोड़ा आप चार लाइन में बताएं देखें ये जोइनिंग की बात बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि आप बैंक के अलावा और कोई भी स्टेट गवर्मेंट के एक्जाम हो या सेंट्रल गवर्मेंट के एक्जाम हो उनमें कही न कहीं एक साल डेट साल दो साल का प्रोसिस लगता ही लेकिन बैंक का एक इकलो फर्वरी में उसका रिजल्ट आने के बाद फर्वरी मार्च में आपको जोइनिंग मिल जाती है तो छे महिने के अंदर-अंदर इसका प्रोसेस पूरा हो जाता है Thank you sir, Arvind sir, देखें बैंकिंग अपने आप में एक safe job है, एक करियर के लिए comfortable job है कुछ लोगों का dream भी होता है, मुझे बस खाली office में बैठके काम करना है तो उसके लिए बेहतरीन option है banking IBPS का खास करके यह आपने round रखा था और भी कई सारे competition exams होते हैं हम फिर आपके सामने उपस्तित होंगे एक नए साक्षातरकार के साथ लेकिन इस particular IBPS से related यह दी आपके कोई भी question हो students तो मैं welcome करता हूँ आपके questions का और मैं request कर रहा हूँ Sir से भी कि next साक्षाकार में आपके question का वो वापस detail में जवाब देंगे ताकि आपका question सिर्फ एक व्यक्ति का question होगा लेकिन हो हजारो students की problem को solve करेगा so Erwin sir thank you so much इस छोटे से interview में आने के लिए and बाकी students आप जुडे रहिए और इस channel को subscribe करें if you have not done yet otherwise I'll be right back here with a new guest और a new personality ताकि आपको कुछ नया दे सके thank you so much